सबसे पहले इंट्रोड़क्शन क्या है जो भी चीज हम देखते हैं समझते हैं वह कहीं न कहीं स्टोर होती है एक इस तरह का आर्किटेक्शर हमको चाहिए जहां पर वह समझने वाली चीज है जैसे कि हम जब पाइफन को स्टार्टिंग में सीख रहे तो हमने देखा कि टाइप से तरीका होता है जिसमें हम उसी टाइप का डेटा को स्टोर कर पाते हैं तो प्रफीटेक्शर से क्या है कि जो इंटर्रिलेटेटेड डेटा है एक आपको डेटाबेस बनाना है स्टुदेटस अनौ वी नीट फील्स और अट्रिब्योट्स जो के इस्टुडेंट के डेटा को जस्टिफाई कर सके हैं पर एक जम्पिल प्लास रोल नमबर नेम फादर नेम देदव बर्थ ग्रेड सेक्षन एडमिशन नंबर तो यह जितने भी हम फिल्ड से अट्रिब्यूट्स की बात कर रहे हैं यह इस्टुडेंट को जस्टीफाई कर रहे हैं यह ब्रक्षन नहीं पुट्रिब्यूट्स लाइक शेलरी, क्वांटिटी, अमांट, रेट तो यह भी कॉलम्स हैं जिनको बात कर रहे हैं लेकिन वह इस्टुडेंट डेटाबेस के साथ जस्टिफाई नहीं करने हैं तो database के लिए हमें जो समझ में आ रहा है वो है कि database collection ने लेकर Interrelated data का ठीक है और database generally क्या है computer based record keeping system है हाप simply records को use करते हैं और database हमें पता चला तो database management system क्या है जिसमें हम data को add कर पाएं delete कर पाएं modify कर पाएं या अपडेट कर पाएं और extract कर पाएं और search कर पाएं यह basic चीजह होती है तो अगर हमें कोई भी ऐसा software या कोई भी application या कोई भी system इस तरह की facility provide कर देता है जो हमारे database को add कर देगा delete कर देगा modify कर देगा और search कर देगा तो वह हमारा एक तरीकी का database management system बन जाता है okay now purpose of database क्या है database हमको क्यों चाहिए standard enforce करता है standard means quality data की quality को आप enhance कर सकते है for example अब हमारे पास एक database है suppose मैं क्या करता हूं मेरे friends IP class में 14 students है for example और मुझे उन सबका suppose data चाहिए ठीक है मैंने क्या किया copy ओं से pages पाड़े और उन पे बच्चों को दे दिये और लिखा अब एक page मैंने table के edge drawer में गुसा दिया एक page मैंने attendance register में रख दिया एक page मैंने teacher diary में रख दिया और वो है वो सारी चीज़े अब जो क्या होते ही बिखर गई गरबड हो गई अब मुझे उस data को coordinate करना पड़ेगा फिर उसको organize करना पड़ेगा तब जाके मैं उस data से कुछ meaningful information extract कर पाऊंगा लेकिन database management system क्या है हमें वो quality platform provide करता है जिससे कि आप जो भी data है जैसे कि मैंने उस दिन आप लोगों से एक information मांगी थी तो मैंने simply a google form के थूरू एक platform दे दिया था और जिसका data मेरे google sheets में आ गया था okay google sheets में आ गया था और मैं एक साथ ही collectively सबके information को as on my will मैं उसको देख पा रहा था use करता है also database can control inconsistency inconsistency means for example there are 14 students, 3 student ऐसे जिरोंने data submit नहीं किया और 4 student ऐसे जिरोंने data double submit कर दिया triple submit कर दिया तो जब pages होंगे तो वो मेरे को क्या करना पड़ेगा in the physical mode मुझे organize करना पड़ेगा मुझे segregate करना पड़ेंगा अलग लग चीज़या और फिर जाके मुझे error लेकिन database में मैं simple constraint लगा दूँगा unique ठीक है तो कोई भी double entry नहीं कर पाएगा और जहां पर भी null exemptions है वो मैं पता कर पाऊँगा तो इस तरीके से दोनों ही चीज़ों को मैं maintain कर पाऊँगा देटा की जो inconsistency है data out of range है या within range या within scope जो data नहीं है उन सबको मैं easily cover up कर पाऊँगा देख पाऊँगा also database facilitating sharing of data अब क्योंकि data आप हमारे पास soft copy में है in the form of soft copy so आप उसकी multiple copies आप generate कर सकते है data का backup easily हो सकता है for example आपकी soft copy crash कर गई corrupt हो गई whatever it is तो आप उसमें backup copies को भी use कर सकते है for example मैंने आप लोग क्लास से पंचम को for example class monitor बना दिया ठीक है IP का और मैंने पंचम को किसी काम के लिए आपके जो project allotment list ही वो share कर दी अब वैसे क्या होता मैं कागस देता तो मेरे पास वो list नहीं रहती है अगर मैं पंचम को देता तो इस तरीके से भी है also databases can insert data security security in the terms of जिनको चाहे table उनी के साथ आप data को share करें and authorized access को आप block कर सकते हैं authentication जो है आप उसको apply कर सकते हैं two factor authentication भी आ चुका है आजकल तो ठीक है और इसके अलाबा भी बहुत सारे authentication की methodal से आप अपने data को protect कर सकते हैं ठीक है data redundancy वही terms जो आपके data consistency के साथ जोड़ा हूँ है redundancy in the मतलब of multiplication of copies ठीक है तो वह आपका minimum कर देता है redundancy को खतम ही कर देता है databases से easily आप उन चीजों को cover up कर पाते हैं and integrity also can be maintained integrity in the terms of कि हमने क्या किया जो भी database है for example अगर मैं bank management system की बात करूं आप लोगोंने साथ किसीने project दे दिया था अगर हम bank management system की बात करा है तो उसमें database है जिसमें suppose 15 accounts आप दिया उनके अंदर कुछ-कुछ amounts है balance है और उन balances को क्या किया है multiple access हमने provide किया है जैसे कि data security और sharing of data में एक suppose bank के owner का है manager का है फिर जो distribution clerk है उसका है और एक खुद customer का है इस तरीके से हमने different multiplication लेविल पर multiple level पर जो है authentication हमने इंप्लांट कर दो क्या होगा अब हर एक का जो view level है ठीक है उसको हमने देखा और उसी हिसाब से उसको वो for example money transfer money receipt और accounts को कर सकता है इसके अलावा वो अपने account के अलावा दूसरे का कुछ नहीं देख सकता because there are 15 accounts customer A can only see his account details okay उससे उपर आए उससे उपर वाली label पर है suppose clerical जो हैं जो लोग हमारे distribution officers होते हैं cash withdrawal या verification officers होते हैं वो लोग क्या कर सकते हैं सभी का data but they cannot manipulate it they need permission from their hiring then manager and then owner इस तरीके से authentication हेरी की बनी हुई होती है जो कि rights को कि किस तरीके का आपका उस पर रोल हो सकता है और इसके बाद जो integrity है वो कैसे maintain होगी कि कि किसने वो transaction या कोई भी अपडेशन ने वो perform किया वो record होता है ठीक है अगर आप लोग ने google sheets में work किया है अगर नहीं किया तो हम आपके साथ एक google sheet बनाएंगे for example मैंने एक google sheet बनाई जिसमें सिर्फ मैंने क्या किया तीन कॉलम्स बनाएं रॉल नमबर नेम एंड क्लास ओके और वो मैंने google sheet आपके साथ share कर दी ओके आप लोगों के साथ share की तो facilitate sharing of data हो गया अब उसमें क्या है आप लोगों को मैंने बोल दिया कि अपने ही account से आप लोग उसमें आप लोग इन करना पड़ेगा आप लोग इन करेंगे फिर उसमें एंट्री एडिट करेंगे तो अब मुझे पता चल जाएगा जो भी seat का ओनर है कि किसने किस कॉलम में किस फिल्ड में या किस टाइम पर एंट्री दिया तो इस थिंग कैन बी मैंटेंग एवरीफिंग इच क्लियर तो डेटाबेस कैन आलसो यूज फॉर मैंटेनिंग इंटेगरिटी ना तर्म वही डेटाबेस एब्स्रेक्शन जो कि हम अभी बात कर रहे थे कि डेटा आपका एक्चुली डेटाबेस में इन तीन लेबल्स पर एक्चुली मैं जहां पर डेटा रहता है और यह होता है मिडल लेवल जिसे लॉजिकल लेवल या तो जो डेटा एब्स्रेक्शन होता है यह क्या होता है इस हम ने अभी बताया कि जो बैंक का कस्टमर आ है उससों सिर्फ उसी की अकाउंट डिटेल्स दीखेंगे बाकि किस customers हैं उनकी जो details हैं वो इस user के view level है इसके irrelevant है तो उससे उसको hide कर दिया जो user का role है जो उसका access role है उसके basis पर ही उसको चीजों को दिखाना और बाकी चीजों को छुपा लेना ही data extraction कहलाता है ठीक है तो इसमें तीन level है सबसे internal level physical level lowest level of abstraction then logical level और view level यह आप समझो bank का customer यह clerk यह manager customer clerk manager ठीक है तो इस तरीके से सबसे पहले आप देखेंगे internal level ठीक है is one the closest to the physical storage जो कि actual data जहां पर store हो रहा है ठीक है इसे physical level कहते है data store है तो यानि कि इसके पास admin rights एक तरीके साब यह समझें इसके पास admin rights ठीक है इसके बाद आता है conceptual level जो बीच में मतलब perform करता है यानि कि यह data में data के structure में कोई बदलाव नहीं कर सकता लेकिन data को देख सकता है ठीक है this label of instruction describes what data are actually stored relationships को देख सकता है logically उनको देख सकता है लेकिन data के structure में और schema में scheme में बदलाव नहीं करते है ठीक है that is logical क्योंकि यह view करने के काम नहीं है आप लोगों को मैं अगर मेरा whiteboard खुल जाएगा तो मैं आपको बताता हूं actually मैं जो लेवेल होता है वह किस तरीके से आपका अगर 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 उसे आप लोगों के ही examples समझते हैं कि किस तरीकर से आपने उसके लिए बनाया और examples यह आपने बनाया एड में ठीक है यह एक लेविल है जिसे आपने इंटर्न लेविल भी बोला यह एड मिन है जो बैंक है या प्रिंसीपल है अगर इन स्कूल की बात करने जैंड देर आप तो इनके पास इंटर्नल राइट्स नहीं है जो कि admin के पास है लेकिन इनके पास अपने से नेस्ट लेविल का राइट्स है तो यह अब सपोच इसमें इस क्लास के अंदर सपोच क्लास एक अंदर तीन इस्टुडेंट्स या कस्टमर्स इसके अंदर सिंक है अगर इस अरिया इस एरिया घी बात आती है 여री है कि आप लाइता क Benjamin देखते है तो amöl कॉर्ब है इस एरिया की बात आती है तो Pulis vielen इस एरिया घी पात अथे और यह इन्डिविज्या अपने लिए अपने लिए जो भी है यह individual खुद के लिए इसी तरीके से आपका काम चलता है for example आप लोग school level समझते हैं यह हो गए आपके principles यह 12 CK class teacher for example IP के यह economics के और यह for example accounts के लिए IP के लिए यह बच्चे है और माली accounts के लिए यह बच्चे है और economics के लिए यह बच्चे है तो उस तरीके से वो लोग organize रहता हर जगे आप यह view level और conceptual level और physical level आप देख पाई ठीक है यह हो गया इसके बाद आता data turn data in the finance ठीक है now यही जो हमने अभी scheme बनाई इसी में हम बात करें से थो, समantal यहाने सी शरेणी में थे में केराण के गया हो विए dużo और कि यह वह वर्क नहीं कर रहा आप इस तरीक से समझे लिए फिजिकल डेटा इंडपेंडेंस इस तरीक से होटी है इस तरीके से आप इससे समझें तो इन दोनों के बीच का जो होता है वो गया फिजिकल डेटा इंडपेंडेंस और इन दोनों के बीच के जो हो गया वह हो गया लोजिकल इस कनसेप्चल को लोजिकल भी बोलते हैं तो यह हो गया आपका लोजिकल डेटा इंडपेंडेंडेंस क्या है अबिलीटी तो मोडिफाई इसकीम डेफिनेशन ए नेच्थाया लेवेल और अपर लेवल फर एक्जम्पिल इसकाप्चल और लोजिकल तो आपका information को जो है modify कर सकते हैं check कर सकते है scheme definitions को लेकिन ये जो conceptual level है इस से उपर वाली में नहीं कर सकते हैं यानि कि इस में और physical data dependence में क्या हो गया conceptual में कर सकते हैं लेकिन physical में नहीं कर सकते हैं तो अगर ये अभी थाम करता है मेरा whiteboard ये एक्चुली में नहीं कर रहा है तो आपके आपके इस स्टार्ट करने काँ इसलिए आपने को समय आपके सकते हैं तो ये इस प्रप्ट्र ये राफ्यूंने का इसलिए में ये इसलिए आपके स्टार्ट कर लेकिन येख आपके इसलिए इसलिए झाल झाल याभिकल यारिकल याल यहां पर होगे आपकी स्विजी कर देदा है नहीं है यहां पर होगे आपकी तंसर्ट नहीं है तो इसका मतलब कंसेप्शुल डेटा इंडपेंडेंस जो है वो व्यू लेविल में स्किम डेफिनेशन को मॉडिफाई कर सकती है without disturbing its upper level that is conceptual और जो फिजी कल डेटा इंडपेंडेंस है वो आपके conceptual लेविल में स्किम मॉडिफाई कर सकती है without affecting the physical level this is your data इंडपेंस okay and so it is simply this now different data models जिसमें आम लोग बात करते हैं सिर्फ और से relational data models की तो जो relational data model है उसमें आपका जो data है वह हम लोग ने बता किया ही हुआ है कि वो किस format में रहता बच्चा वो रहता है आपके तेबिल्स के format तेबिल्स का format मतलब आपकी जो टेबिल्स है जो टेबिल्स की format है that is rows and columns तो यह आपके columns हो गए इस दिस दिस या दिस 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 और यह आपके रोज हो और यह आपका पूरा column माना जाएं तो जो रोज है इनको आप बोलते हैं rows या record in the terms of और इनको आप बोलते हैं columns या attribute या field ठीक है तो अगर table items की अगर हम बात कर रहे हैं यह आपकार तो उसमें 3 field है और 9 records है यह 3 attributes है और 9 जो है उसके अंदर records है in this simple terms 3 columns are there and 9 records are there so this is your data table simply और इस जो tables है इनको आप बोलते हैं relation जो भी tables है वो आपके relation कहलाती है that's why it is called relational data model because relation क्यों कहते हैं क्योंकि आप multiple tables के बीच में relationship established कर पाते हैं यह हम अभी आगे देखेंगे कि हम multiple tables में relationship established कर पाते हैं that's why each entity यादिकी each table is called a relation ठीक है simply and now देखो ताम आपको दिया है a row in a table represents a relationship among the set of them relationship का मतलब interrelated ठीक है item है तो item item name price इसमें class नहीं है या school name नहीं है admission number नहीं है because this is not related to items such relationship has been established within the table ठीक है तो ठीक है तो ठीक टेविल ऐसी ही relationship का collection है इसी generally referred to mathematical terms relation अगर जिनकी पास बच्चों की पास है आपने 10 तक भी पढ़ा होगा तो वहां पर भी इसको use करते हैं that's why its name is relational database relational data model ठीक है other models are network data model relational data models में हमने क्या किया था कि tables के form में data को organize किया था network data model में जो data है वो node के form में use होता है ठीक है यहां पर बोड प्रॉपली वर्क नहीं कर रहा है तो यह जो वर्क करता है actually में relation में वो रहा लेकिन जो network है for example 15 students का हमने data लिया और 9 उनका columns में data था ओके यह था 9 columns में वो 3 columns में 9 rows का data था relational data model में यहां क्या होगा जो भी एक record है for example I1 के लिए उसका नाम सपोज ABC हुआ और जो भी तीसरा item की value की सपोज XXX यह एक node बनेगा आपका ठीक है ऐसे ही I2 सपोज XYZ इसका नाम है और BDDDD इसका जो भी आजी का description है यह भी इसका एक node बनेगा ठीक है तो यह different different nodes बनेंगे and then these nodes are interconnected क्योंकि आपको यहां पर दिख रहे हैं यह एक node यह एक node यह एक node यह सारे nodes है ठीक है and then these are connected ठीक है और फिर उनके बीच में relationship establish करते है because these nodes are connected or interconnected that's why it is called a network okay so this is network model and then hierarchical data hierarchical data जाता है organized होता है rather than graph यह आपका network model और relational data model तो आपने आपका देखाएंगे and some terminology regarding database and then we will move on to the queries okay any doubt in today's class then you can ask me